Hello friends, आप सब कैसे हैं? I hope आप अच्छे ही होंगे। आज की video main ham class 6 algebra chapter 11 exercise 11.1 के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मैंने पिछली कुछ वीडियोस में Algebra चैप्टर के कॉन्सेप्ट को बताया है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं exercise 11.1 को। आइए सबसे पहले हम क्वेश्चन को रीड करते हैं। Find the rule which gives the number of matchstick required to make the following matchstick patterns. Use a variable to write a rule. Question में पूछा है आपको कुछ matchstick pattern दिए हुए हैं, इन matchstick pattern का आपको ऐसा रूल बनाना है जिसमें ये पता चले कि इन पैटर्न्स में कितनी मैचस्टिक्स की आवश्यकता है और वेरिएबल का यूज करके वो रूल लिखना है। ओके, देखिए क्वेश्चन ए में letter T के पैटर्न में कितनी मैचस्टिक्स की आवश्यकता है, आपको वेरिएबल का यूज करके इसके रूल को बनाना है। इसी तरह से letter Z, V, U, E, S और ए का रूल बनाना है। तो मैं आपको टी लेटर का matchstick pattern rule बनाकर बता देता हूं। तो देखिए, हमें टी शेप के matchstick pattern का रूल बनाने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि वन टी शेप में कितनी मैचस्टिक रिक्वायर्ड है, टू टी शेप में कितनी मैचस्टिक्स की रिक्वायर्ड है, इसी तरह से three T shape, four T shape. तो इस तरह से हम इसको एक्सपीरियंस कर पाएंगे और रूल बना पाएंगे। ओके, तो हम आते हैं नेक्स्ट पेज पे और बनाकर देखते हैं टी शेप को। तो मैंने बना लिया है टी शेप। देखिए वन टी शेप में टू मैचस्टिक रिक्वायर्ड है, टू टी में फोर, थ्री टी में सिक्स और फोर टी में एट मैचस्टिक की रिक्वायर्ड है। तो देखिए जैसे जैसे हम एक एक टी शेप बढ़ाते जा रहे हैं वैसे वैसे नंबर ऑफ टी शेप में टू से मल्टीप्लाई होता जा रहा है। तो अगर हम नंबर ऑफ टी शेप को एन मान लें, देखिए मैंने आपको बताया वन टी शेप के लिए टू मैचस्टिक्स की रिक्वायर्ड है, टू टी शेप के लिए फोर मैचस्टिक्स की रिक्वायर्ड है, थ्री टी शेप के लिए सिक्स और फोर टी शेप के लिए एट मैचस्टिक्स की रिक्वायर्ड है। तो अगर हम नंबर ऑफ टी शेप को एन मान लें और एन में टू से मल्टीप्लाई कर दें
तो हमारा रूल बनकर सामने आएगा 2n, जहां n equal to number of T shape है। मैंने पहले भी अभी बताया है।
तो टू एन में अगर हम एन इक्वल टू वन मतलब वन टी शेप के लिए देखें तो टू इंटू वन होगा, जिससे हमें पता चलेगा कि वन टी शेप में टू मैचस्टिक्स की रिक्वायर्ड है। इसी तरह से टू टी शेप के लिए n equal to two put कर दो तो two into two equal to हो जाएगा फोर, तो टी शेप के लिए टू एन रूल हो जाएगा। ये हमारा आंसर होगा। अब आइए हम चलते हैं सेकंड letter Z की तरफ। अब देखिए आपको एक जेड बनाने के लिए थ्री मैचस्टिक्स की ज़रूरत पड़ रही है, तो आप यहाँ थ्री लिखिए। अब आपको जितने भी जेड शेप बनाने हैं उनको मान लो एन। देखिए वन जेड बनाने के लिए हमें थ्री मैचस्टिक्स की ज़रूरत पड़ रही है, टू जेड के लिए सिक्स मैचस्टिक्स की, थ्री जेड के लिए नाइन मैचस्टिक्स की रिक्वायर्ड पड़ रही है। थ्री में अगर हम नंबर ऑफ जेड शेप का मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा रूल बन जाएगा। जेड शेप के लिए हमारा रूल थ्री एन होगा। और अगर हम इसमें n equal to one two three four five put करके देखें तो हमें जेड शेप पैटर्न में मैच स्टिक रिक्वायर्ड पता चल जाएगा। अब कुछ बच्चे बोलेंगे टी शेप में टू एन और जेड शेप में थ्री एन, ये टू और थ्री कैसे डिसाइड करेंगे? तो हमें ये पहले ही पता चल जा रहा है कि जो शेप है उसमें कितनी मैच स्टिक्स की ज़रूरत है। जितने की ज़रूरत है आप उस नंबर को लिखिए, उसके बाद एन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको रूल मालूम चल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, इसी तरह से आप ये और भी शेप बना सकते हैं। कमेंट में जाकर आप इन पांचों लेटर्स के रूल बताइएगा। अगर वीडियो समझ में आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।